हेलो फ्रेंड्स वल्कम बैक टू मैं चैनल तो मैं आगे हूँ कोलकाता का बीगेस्ट होलसेल प्लांट नर्सरी मुचिशा तो नर्सरी बोलना तो घलत रहेगा क्योंकि यह एक गाउं है और इस गाउं में हर एक घर में हर एक इंसान नर्सरी से जुड़ा हुआ है पूरे गा करना नर्सरी तो नहीं हो पाएगा एकस्प्लोर करना नहीं हो पाएगा तो मैं कोशिश करूंगी जितना हो सके और एक नर्सरी बहुत ही बढ़ा है अप मेरे पीछे देख सकते हैं यह पूरा एक नर्सरी है यह पे इंडोर आउटओर हर तरिके की प्लांस मिलता है होलसेल नरसरी है और रिटेल प्राइस में भी आपको मिल जाएगा तो मैं कोशिश करूँगी जितना हो सा कि मुझसे नरसरी घूमने की एक्स्प्रोर करने की और प्लांस का क्या प्राइस है अल्मोस्ट यह ऑनलाइन डेलिवरी होता है कि नहीं और प्लांस का प्राइस कैसा है सब जूरे रही है और धूब बहुत है गर्मी बहुत है तो देखते हैं कितना हो पा रहा है मैं अभी जिस नरसरी पे हूँ यहां पे इंडोर आउट्डोर हर तरीकी की प्लांस आपको मिल जाएगा और प्राइस एक दम रिजनेबल है कि यह है वेरिगेटेड शेफ लेडा इस आप इंडोर या सेमी शेड पर रख सकते हैं इसका प्राइस है जस्ट रूपीज एटी आप इसका साइस देख सकते हैं और यह मैं आपको रिटेल प्राइस बता रही हूं होल सेल में अगर आप पर्चेस करते हैं बहुत सरे प्लांस एक साथ पर्चेस करते हैं तो आपका प्राइज और भी कम हो जाएगा मेरे पास पहले से ही एक टेबिल कमीनी प्लांट था लेकिन आई कुड़न रेजिस माइसेल्फ मैंने फिर से एक ले लिया क्योंकि इसका साइज देखिया अब कितना बड़ा है घर पे मेरे पास अभी पॉटिंग सॉइल बचा नहीं है तो यहां पे पॉटिंग भी हो जाएगा विट पॉट सॉइल और फर्टिलाइजर के साथ यह लोग पॉटिंग करने में सिर्फ 15 रुपीज चार्ज करते हैं थैंक्यू दादा चारो और सिर्फ ग्रीन और ग्रीन आप चाहे प्लांट ना भी खड़ीदो तब भी आपको इस जगा पे एक बड़ आना चाहिए और इस जगा का लोकेशन मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है आप एक बड़ चेकाउट कर लेना डेलिवरी हाई प्लांट भी मैंने वहाँ से लिया है। यह पीस्ली ब्लांट भी मैंने वहाँ से लिया है। क्या है इंचर्स रुपीस सेवेंटी क्या है। क्या है। क्या है। मुचिसा को आप एक प्लांट हब कह सकते हैं। आपको हर तरिके की इंडोर आउट्डोर फ्लावरिंग प्लांट्स, कैक्टस, सक्यूलेंस, वेजिटेबिल, सीड्स, फ्रूट्स, एवरीथिंग आपको यहां पे इवन सॉयल और फर्टिलाइजर जो कुछ भी गार्डेनिंग के लिए जरुरत है। सब कुछ आपको यहां पे मिल जाएगा। पर यहां पे ओनलाइन डेलिवरी का फेसिलिटी अवेलेबल नहीं है। आपको यहां पे आके ही प्लांट लेना पड़ेगा। और आने के लिए लोकेशन मैंने डेस्क्रिप्शन में दे दिया है। आप चेक कर सकते हैं। मैंने और भी नर्सरीज एक्स्प्लोर किया है तो इसका पार्ट टू भी आने वाला है। तो आप चैनल को सब्सक्राइब करना मत पूरना। और नोटिफिकेशन बेल को जरूर पेस करना ताकि जब भी मैं अपलोड करूं आपके पास नोटिफिकेशन पहुँच जाए। क्ष्वद करना मत पूर टूर मैं और आपके जब करना ताकित अज़िके नोट्या में आपके जाए। प्रूजु कर दो झाल कर दो एक पर दो एक कर दो भी नए मैं जए भी नए जग रखेंगा जा जए रखेंगा जए रखेंगा हुआ है